Khas Haryana देखने वाले सारे दर्शकों ने sonu baali की राम राम। फिलहाल जींद में हाँ और नगर निकाय के चुनाव की मतलब कोई भी तारीख नहीं आई है, लेकिन कैंडिडेट अपने आप को स्थापित कर चुके हैं, जिसमें तो अपने साथ में प्रवीण बेनीवाल जी हैं, इनकी माता जी जो संतोष बेनीवाल हैं वो वार्ड नंबर बीस तय फिलहाल एमसी हैं और प्रवीण भाई साहब भी सत्रह तय एमसी हैं।
हाँ जी। नगर पार्षद हैं। हाँ जी, हाँ जी।
तो स्वागत है प्रवीण जी आपका हमारे चैनल पर।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी दर्शकों को, मेरा प्यार भरी मेरी नमस्कार।
जब विकास की बात आवे है और राजनीति की बात आवे है तो जींद का नाम आना लाजमी हुआ है जी, क्योंकि जींद में राजनीति सबसे ऊपर रवे है और विकास कार्य सबसे नीचे रवे है। तो इस पर अपना क्या कुछ मानना है?
देखिए, जींद राजनीति की पृष्ठभूमि रही है शुरू से ही। राजनीतिक दायरे यहाँ से स्टार्ट होते हैं, लेकिन आज तक जो आपने बात कही भी विकास के मामले में पिछड़ापन हमारा रहा है, कहीं ना कहीं उसको हम सही मानते हैं कि आज के जो हालात हैं हमारे जो बराबर में जो दूसरे ज़िले हमारे से बाद में बने और वो हमारे से ज़्यादा विकसित हो गए, तो उनको देख के हमें भी इस प्रकार की बड़ी महसूस होती है कि भाई हमारा ज़िला वाकई में पीछे रह गया है। कहीं ना कहीं इसमें कोई ना कोई जिसने जिम्मेवारी मिली थी उन्होंने अपना फ़र्ज़ या अपनी ड्यूटी जो है अच्छी तरह से नहीं निभाई। तो मैं तो यही मानता हूँ कि भाई अगर वो लोग चाहते जिनको जिम्मेदारियाँ मिली थी वो विकास कर सकते थे, लेकिन कहीं कहीं या तो उन्होंने प्रयास नहीं किए या वो उनके प्रयास रंग नहीं ला पाए।
जो जींद की जनता की बात करा, क्या उनका परखना में फर्क रह जाए है हर बार? क्योंकि काफ़ी लंबा अरसा हो गया है इस चीज़ की, एक एक टाइम पर काफ़ी मंत्री और काफ़ी विधायक इस धरती ने दिए हैं, लेकिन क्या अच्छे लोग यहाँ पर नहीं स्थापित करने चाहिए थे?
देखिए, पब्लिक ने जो भी अपने नुमाइंदे चुने हैं उन्होंने जिसमें भी अपनी आस्था जताई थी, ये नैतिक जिम्मेदारी उन कैंडिडेटों पर बनती है जो चुन के जाते हैं। वो उनको अपनी मानसिकता के रूप से, अपने शहर के रूप से शहर का विकास करना चाहिए। कहीं ना कहीं मैं ये जनता की कमी नहीं मानता, मैं तो उन नेताओं की कमी मानता हूँ जिनको चुन के हमारी पब्लिक ने भेजा था और वो अपना बातों को पूरा अमली जामा नहीं पहना पाए।
मौका पे मिड्ढा साहब यहाँ पे विधायक हैं, लेकिन एक तरफ दावा ये भी कर रहे हैं कि विकास भी है और शांति भी है, लेकिन दूसरी तरफ आरोप भी लगाया जाए भाई कहीं पे विकास भी नहीं है और आए दिन कोई ना कोई घटना देखने को मिला है। तो आप इस बारे में क्या कहो?
देखिए, तो जींद जींद की बात नहीं है। आज आप हरियाणा स्तर पर देखोगे तो प्रदेश में भी सही एक ही समान हालात हैं। कहीं पर भी किसी भी प्रकार की कोई भी सुरक्षा नहीं है, कोई ऐसा आदमी नहीं है, ऐसा जिम्मेदार कोई नेता नहीं है, ऐसा कोई मंत्री या मुख्यमंत्री नहीं है जो अपनी नैतिक जिम्मेदारियों को समझे। ये आप यहाँ यहाँ जींद नहीं, आप नरवाना से कैथल से बिलोंग करते हो, आप अगर आप वहाँ भी देखोगे तो कोई भी आदमी अपनी जिम्मेदारी को मुझे नहीं लगता कि वो बखूबी रूप से निभा पा रहा है।
बिल्कुल।
यहाँ के जो लोग हैं काफ़ी क्रांतिकारी रहे हैं और टाइम टाइम पे इनकी अपना परिचय दिया भी है कि हम वैसे अड़का में नहीं लगावे, लेकिन फिर भी क्या है कि विकास का मामला में या शिक्षा की दृष्टि से देखा, रोजगार की दृष्टि से देखा, या फिर कोई भी मैन इंडस्ट्री बनाने की जो बात आवे है तो जींद को कभी भी उस लेवल पर नहीं रखा गया जिस पर रखा जाना चाहिए था।
हम्म, हम्म। आपकी बात बिल्कुल वाजिब है। यहाँ के जो लोग हैं हम भावनात्मक लोग हैं और हमेशा लोग जो नेता यहाँ आते हैं वो हमारी भावनाओं को ठग कर ले जाते हैं अपने साथ और उन भावनाओं को अपने तक ही सीमित रखते हैं, हमारे साथ बांटने का काम नहीं करते। इसी वजह से हमारा शहर विकास नहीं कर पाया।
जब बात करा हाँ आप शहर के अंदर की बात, शहर में कहीं पे भी चले जाओ आपने कमियां ही नज़र आवेंगी, कहीं पे भी ऐसा नहीं नज़र आंदा कि भाई किसी रोड पे निकल जाए हाँ कहीं पे बैठा मिलेगा आपने, कहीं पे सीवरेज ब्लॉक मिलेंगे, कहीं पे वह पहले सीमेंट के साथ में बना दें या ब्लॉक के साथ में बना दें, फिर नाले दाबनियाँ उसकी पड़ जे हैं, तो इस तरह का काम चल रहा है।
देखिए, प्रत्यक्ष को प्रमाण की तो आवश्यकता है नहीं। आप लोग भली बातें जानते हो कि इसके पीछे क्या क्या सरकमस्टांसेस रहे, क्या क्या बातें काम करती हैं। सीधी सी बात है कि आगे कोई प्लानिंग जब तक आप नहीं करोगे, कोई व्यवस्था को जब तक आप बनाकर नहीं चलोगे, तो वो बात अपने सिरे तक नहीं पहुंच पाती है। प्लानिंग के साथ ही हर चीज़ का समाधान होता है और ये लोग प्लानिंग अलग अलग तरीके से बनाते हैं ताकि उनमें कोई ना कोई खामियां रहें और कहीं ना कहीं ये काम रूटीन में ऐसे ही चलता रहे। आज गली पाड़ दी, आज सीव गली नहीं बना दी तो आज गली को उखाड़ के ने उसमें सीवर दबा दिया, आज सीवर दब गया, गली ठीक होगी, दो दिन के बाद उसके अंदर पानी की पाइप की व्यवस्था करने की व्यवस्था, मतलब एक काम के साथ दस काम ढूंढने का प्रयास करते हैं, ना कि दस कामों को इकट्ठा काम करने का प्रयास करें। तो मैं तो यही मानता हूं कि भाई ये लोग जिनको नैतिक जिम्मेदारियां दी गई हैं, कहीं ना कहीं वो एक काम के साथ दस काम ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं, ना कि दस कामों को निरंतर और सुचारू रूप से करने का प्रयास ये लोग नहीं करते।
प्रवीण जी, दो बार आप एमसी रहे हो, एक बार माता जी रही हैं, तो आपके वार्ड की अगर आप बात करें, क्या बरसात होने पर यहाँ पर पानी खड़ा नहीं होता?
बिल्कुल होता है जी खड़ा, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन हमारे जितनी जुडिशरी आदमी की होती है, जितना उसका दायरा होता है, उसके मुताबिक हमने अपने वार्ड के अंदर साथ साथ बाहर के इलाकों में भी काम करने का भरसक प्रयास किया। आपने खुद देखा होगा भाई पिछले पाँच साल से एक अपोजिशन में रहकर भी जनता की आवाज़ उठाना, मूलभूत सुविधाओं के लिए अपनी आवाज़ उठाना, लोगों के साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर विकास के बारे में चर्चा करना, ये हमारा कार्य रहा है और यही नैतिक जिम्मेदारी लोगों ने मुझे देकर नगर परिषद में भेजने का काम किया था। पर रही पानी खड़ा होता है, लेकिन उसके साथ साथ परी मैंने वही बताया ना कि भाई प्लानिंग जो है वो इनकी प्लानिंग नहीं होती। हमने इनसे बड़ी गुहार लगाई, यहाँ मुख्यमंत्री जी आए थे जींद के अंदर, वहाँ मैं और मेरी माता जी जो वार्ड नंबर बीस से नगर पार्षद हैं, हमने वहाँ गवर्नमेंट कॉलेज जो गर्ल्स का है वहाँ पर उनको मिलकर अपनी जितनी भी मूलभूत सुविधाएं थी उनके लिए भी हमने बुलंद की अपनी आवाज़ कि अभी ना तो पानी की निकासी है और ना ही सड़कों का निर्माण था। तो अब जैसे ही सड़कों का कुछ पैसा आया तो हमारी प्रायोरिटी यही थी कि भी हम पानी की निकासी की व्यवस्था करवा कर ही सड़क, सड़कों का निर्माण करवाएं, गलियां बनवाने का प्रयास था हमारा, लेकिन नि-, पानी की निकासी की तरफ इनका कोई ध्यान नहीं था। तो हमारा ये था कि भी जब हमारे को गलियों की सुविधा मिल रही है तो कम से कम इतना तो कर ले कि हमें गलियों में पैदल चलने में थोड़ी सी सुविधा हो। आज तक भी पानी की निकासी का कोई समाधान नहीं कर पाई।
उम्मीदवार का रूप में माता जी अभी चुनाव लड़ने वाली हैं, जो उनका नाम है, क्योंकि रिजर्व सीट है तो उन्हीं को आगे आना पड़ेगा और लड़ना पड़ेगा।
जी हाँ जी, हाँ जी,
तो महिलाओं का इस प्रकार तय आना या फिर सरकार की ऐसी पॉलिसी लेकर आना कि भाई आप महिलाओं को आगे लेकर आइए और रिजर्व कर दी गई हैं कुछ सीटें, तो इसका ऊपर आप क्या कुछ कहना है कि क्या ये सही फैसले हैं?
ठीक बात है जी। देखिए जी, ये तो एक प्रजातंत्र है, उसमें नीतियाँ तो बनानी पड़ती हैं, समान अधिकार के हिसाब से ही हमारे को चलना पड़ेगा। जैसे भी आज हम अपने तक सीमित नहीं रहते, सारे वर्ल्ड के अंदर एक प्रोसेस है, उसी को फॉलो करना पड़ता है कि भाई हम किसको प्रायोरिटी दे रहे हैं, किसको प्रायोरिटी नहीं दे रहे हैं।
हम्म।
जो समानता का अधिकार की बात है, वहाँ पर तो मैं अच्छा मानता हूँ कि भाई सबको समान अधिकार मिले अपनी भावना रखने का, अपने शहर को आगे ले जाने का या अपनी बातें रखने का।
बात आपकी जायज़ है कि सबको अधिकार है, लेकिन पहले भी आपने देखा है कि कई महिलाएं बनी हैं लेकिन उनकी जो सारी की सारी कार्यकारिणी है आदमी पूरा करता हुआ नजर आवा है।
देखिए जी, हमारा जो क्षेत्र है वो पुरुष प्रधान क्षेत्र है, ये कहीं ना कहीं आपको मान के चलना ही पड़ेगा।
हम्म।
और धीरे धीरे जैसे ही हमारे थोड़ी सी मैच्योरिटी आ रही है और हमारी जो महिलाएं आगे आने का काम कर रही हैं, अगर इस प्रकार के प्रयास रहेंगे तो धीरे धीरे वो भी आगे आने का काम करेंगे और वो कुछ समय में अरसे के बाद वो अपना सारे काम को हैंडल कर लेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है।
तो प्रवीण जी, मैं इसी बारे में बात कर रहा था कि जैसे आप कह रहे हो कि भाई ठीक है, उसको सरकार ने दिया है अधिकार और उस 50% का जो दिया भाई बराबर का अधिकार है, इसको भी इतना अधिकार है, क्या फिर ग्राउंड लेवल पर जाकर निरीक्षण करने का, काम को एनालाइज करने का क्या वो अधिकार नहीं है?
हाँ जी।
क्या राजनीति करने का किसी भी रूप में आप स्थिति लगा सको हो कि आप साइन करने के लिए भी उसको नहीं बुलाने लग रहे हो, कोई मीटिंग है उसको नहीं बुलाने लग रहे हो, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं।
देखिए जी, मैं औरों का नहीं कह सकता, मैं तो मेरी माता जी के बारे में आपने बता सकता हूँ कि भाई वार्ड के जितने भी लोगों का कोई भी काम होता है तो वो खुद अपना काम करती हैं,
हम्म,
साथ में हम मिलजुल के हम भी सारा काम करते हैं। नगर परिषद में भी आवाज़ उठाने का काम किया। और ये एक बात मान के चलिए कि भाई आपको अगर आपके परिवार में से कोई महिला है या पुरुष है, अगर इस लाइन में है, उसको कोई नैतिक जिम्मेदारी या सामाजिक जिम्मेदारी हमारे समाज ने दी है, कहीं का प्रतिनिधित्व करने का अवसर उनको अगर मिला है, तो ये आप मान के चलिए कि भी उसके अंदर सारे परिवार को ही इन्वॉल्व होकर इन्हें काम करना पड़ता है।
हम्म, हम्म,
क्योंकि एक आदमी कहीं भी ये मान के मत चलिए कि भाई वो संपूर्ण है, हर व्यक्ति एक हर चीज़ में फैसला नहीं ले सकता।
बिल्कुल। हम्म।
इसलिए ये कि यूनिटी की का गेम है कि भाई आप यूनिटी बना के एक दूसरे से चर्चा करके अगर आप इसके को आगे बढ़ाने का काम करेंगे तो आपको उसमें कामयाबी मिलती है, चाहे वो पुरुष आया हो बन के या कोई महिला बन के आई हो, तो घर में स्ट्रेटेजी ज़रूर तैयार की जाती है भाई इस काम को करने के लिए क्या अमली जामा पहनाने के लिए हमें क्या प्रयास करने पड़ेंगे, तो बैठ के सहमति होती है।
प्रवीण जी, जैसे उम्मीदवार का रूप में माता जी का नाम आया है, तो आगे अगर बन जावे है तो उसके बाद में आप क्या कुछ परिवर्तन लेकर आना पसंद करोगे, किन एजेंडों के साथ में आप काम करना पसंद करोगे जो मुख्य हैं?
जी, देखो, हमारा जो मेन काम होता है, प्राथमिकताएं होती हैं समय के अनुरूप कि भाई जैसा माहौल हो और जिस माहौल में जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट हो आप उसको काम को करने का भरसक प्रयास करो। आपने देखा होगा भाई पिछले बारह साल से हम नगर परिषद के अंदर हमारे को नैतिक जिम्मेदारी मिली और हमने समय समय पर जैसी जैसी परिस्थितियाँ हुई उनकी आवाज़ उठाने का काम किया कि अभी जिस प्रकार की मान लो अमृत योजना का जो काम था उसके अंदर जो खामियाँ थी, भाई अमृत योजना का काम चल रहा है और उसके अंदर खामियाँ आ रही हैं, तो जहाँ खामियाँ हमें लगी तो हमारा काम था कि भाई हम प्रशासन को ये अवगत कराएंगे भाई इस काम में खामियां चल रही हैं और ये आने वाले भविष्य में हमारे को बहुत ही इसका दुष्परिणाम देखने को मिलेगा। तो हमने उनको अवगत कराने का काम किया, लेकिन उन्होंने हमारी बात को बिल्कुल सिरे से खारिज कर दिया। और आज शहर की आप हालात देख रहे हो कि भी बार बार जहां गड्ढे हो रहे हैं, जिस प्रकार की परेशानी आ रही है, ये उसी का कारण है। अब रेनी सीजन आ गया तो रेनी सीजन के अंदर आपको पानी की निकासी की सबसे प्रायोरिटी के तौर पर होती है। अगर जहाँ गलियाँ नहीं हैं वहाँ गलियाँ बनाने का निर्माण करने की आपकी प्रायोरिटी होती है। तो इस प्रकार की जो समय के हालात के अनुरूप जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है उस पर फोकस करके काम करना चाहिए, मैं तो यही मानता हूँ।
जो जींद की जनता है उसको आप क्या कुछ मैसेज देना चाहोगे और क्या अपील करना चाहोगे?
मैं तो जींद की जनता से यही एक ही अपील करना चाहूँगा कि मैं पिछले बारह साल से नगर परिषद के अंदर आपके प्यार प्रेम और आशीर्वाद से मुझे जो काम करने का मौका मिला है, लोगों का कहना होता है कि भाई मैं बढ़ने के बाद ये करूँगा, मैं बढ़ने के बाद वो करूँगा। मेरी तो आपसे एक ही अपील है कि भाई पिछले बारह साल मैंने अपनी तरफ से बढ़िया काम करने का प्रयास किया है, अगर उसके बावजूद भी आपको कहीं ये लगे कि भाई मुझ में कोई खामी रही है, आप मुझे गाइडलाइन दो, मैं आपके अनुरूप काम करने का भरसक प्रयास करूंगा। मैं कोई झूठा वादा या कोई झूठी इस प्रकार की बात आपसे नहीं कहूँगा कि भाई मैं आने के बाद ये करूँगा ये नहीं करूँगा। तो मेरा तो ये कह, कहने का सिर्फ एक ही वो है कि मैं आपको फ्यूचर के कोई लोभ लुभावने वादे नहीं करूँगा। मैं आपको अपने पास्ट के बारे में जो गया है समय, जो आपके साथ मैंने समय बिताया है, उसको मद्देनज़र रखते हुए ही आपसे यही अपील करूंगा कि मैंने बढ़िया से बढ़िया, अच्छे से अच्छा सोचकर विचार मिलाकर आपसे काम करने का प्रयास किया है। उसके बावजूद भी अगर आपको ये कहीं लगे कि मुझ में कोई कमी थी काम करने में या मैं कोई पूरी अक्षमता के साथ अपना काम नहीं कर पाया, तो आप लोग मुझे अपनी गाइडलाइन दें, आप अपना प्यार प्रेम और आशीर्वाद मुझे दें, तो मैं आपके कंधे से कंधा मिलाकर उसको भी ठीक करने का प्रयास करूंगा।
बिल्कुल, धन्यवाद प्रवीण जी। तो ये थे हमारे साथ में प्रवीण जी, और जो समस्याएं हैं उससे आप अवगत भी हैं और हम समय समय पर आपको करवाते भी रहेंगे। और जितने भी आपका मन में सवाल हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिख सको हो।
ठीक बात है।
किसी भी प्रकार की आपने जानकारी चाहिए तो वो भी आप लिख सको हो। और इस वीडियो की आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे। मिला किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, नमस्कार।